बोलीवूर के नाम चिन एक्टर टारेक्टर मनोश कुमार ने अपने फिल्मी करियर में कई आदगार फिल्में बोलीवूर को दी हैं। फिल्मों में आने के बाद उनका नाम मनोश कुमार रखने की भी दिल्चस्प कहानी है। अपना नाम मनोश कुमार रख लिया। उन्होंने बोलीवूर में फिल्म फैशन के साथ 1957 में डेब्यू किया था। इस फिल्म में मनोश ने एक असी वर्से बुजर्ग का किर्दार निवाया था। ताकि फिल्म कुछ खास कमाल नहीं दिगा पाई। इसके बाद उन्हें बतोर हीरो फिल्म काश की गुडिया 1960 में साइधा खान के सफ कास्ट किया गया था। मनोश को 1965 में आई फिल्म साइध से देश बख्की पर बनी फिल्मों के लिए खास पैचान हासिल हुई। इस फिल्म में मनोश ने साइध भगस सिंग का दंदार रोल निवाया था। भारत पाक विक्षिड जाने के दुरान पूर परदान मंतरी लाल बहादर शास्त्री ने उन्हें पर सलीत नारा जय जवान जय किसान के ओपर फिल्म बनाने के लिए कहा था। जिनकी इच्छा का मान रखते हुए मनोश ने डारेक्शन शेतर में कदम रखा और उपकार जैसे सूपर हिट फिल्म बनाई। इस फिल्म में उन्होंने सैना के जवान और किसान दोनों की भूमी का निभाई थी। दरसल जय जवान जय किसान की भावना को ध्यान में रखतर इस फिल्म की कहानी लिखी गई थी। जिसके लिए उन्हें बेस्ट डिरेक्टर के फिल्म फिर अवोर्ड से भी नवाजा गया था। अपने करियर में जातर फिल्मों में उनके किरेदार का नाम भारत होने की बज़े से दरसकों ने उन्हें भारत कुमार के नाम जे पुकारना शुरू कर दिया था। 1981 में आई उनकी फिल्म करांटी ने बॉक्स ओफिस पर सफलता के सारे रिकोर्ड तोड दिये थे। मगर इसके बाद उनकी फिल्म कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई और उन्होंने साल 1905 में में एक्टिंग 24 से सन्यास ले लिया। इस साल आई फिल्म मैदान ए जंग बतोर एक्टर उनकी आखरी फिल्म रही थी। मनोज के सिनेमा जगत को दिये योगदान को लेकर साल 2016 में उन्हें दादा साफवाल के अवर्ड दिया गया था। भारत कुमार के नाम से मसूर मनोज जैसा दमात पाने का अर्मान उस दोर में हर माँ अपनी बेटी के लिए देखा करती थी। ऐसे उनकी शादी शसी गो स्वामी से हुई है और उनके दो बेटे विशाल और कुनाल हैं मगर पिता के जैसे उनके बेटे फिल्मी जगत में कोई खास मुकाम हासल नहीं कर पाए। दरसल उनके चोटे बेटे कुनाल ने बोलिवुड में टोप एक्टरस रही शरी देवी के साथ डेबू किया था मगर फिर उनके फिल्मों में कोई खास ब्रेक नहीं मिल पाया फिलाल उनका अपना केटरिंग का बिजनेस है। उनकी हर फिल्म में भारते संस्क्रते और सब्वेता का ही बोल बाला देखने को मिलता है। मकर समय के साथ उनके इस जजबे की दर्शकों में लोग फिरता घर्टी चली गई। हलागी मनोज कुमारी भी पहले सेक्स्टे जिनों ने बोलिवुड फिल्मों में पाकिस्तानी एक्टरों को कास्ट किया था। 1989 में आई उनकी फिल्म कलर्क में महम्मद, अली और जेवा ने काम किया था। जो उस दोर के लिए काफी करांती कारी कदम माना गया था।